प्रपेगंडा को परास्त कर दिया है देश की जन्ता ने परफॉर्मस को प्राथ्विक का दिया है प्रम की राजनीती को देश वाथ्यों ने ठुकराया है और वरोसी की राजनीती पर विजय की महौर लगाई सभाबते की सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी पढ़ाव विशेश है क्योंकि इसे भी 75 सा हुए है और इसलिए एक सुहक सहियोग है आदेने सभाबती जी मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेने जीवन में जिनके परिवार में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता हूँ और उसका कारण बाबा साब आमबेड करने जो संविधान दिया है उसने हम जैसे रोपों को अउसर दिया है और मेरे जैसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर द्वारा दिये गए संविधान के कारण यहां तक आने का आउसर मिला है और जनका जनार्दन ने उत पर महर लगाई तीसरी बार आने का मोगा मिल गया संविधान हमारे लिए यह कोई आर्टिकल्स का कंपाइलेशन महात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरीट भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान है और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार की नीती निधारन में कार्यकलापों में हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मानदर संविधा आदे लिए सभा पती जी मुझे आद है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहां रहा कि हम 26 नमंबर को संविधान दिवस के रुपत बनाएगी तो मैं हरान हूँ जो आज संविधान की प्रत लेकर के कूदते रहते है दुनिया में लहराते रहते है उन लोगों ने गिरोध किया था 26 जनवरी तो है तो संविधान दिवस क्यों लाएगी और आज संविधान दिवस के माद्धम से आज संविधान दिवस के माद्धम से देश के स्कूल कॉलेटिज में संविधान की भावनाप सम्विधान की रचना में क्या भूमिका रही है देश के गर्मान में महापुरूस होने सम्विधान के निर्माण में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निर्णे किया इन कारों से कुछ चीजों का स्विकार करने का निर्णे किया इसके विशह में हमारे स्कूल कॉलेजिज में भिस्तार से चर्चा हो निबंदस फर दाये हो, चर्चा सबाये हो, एक व्यापक रूप से संविधान के प्रति, आस्ता का भाव जगे और संविधान के प्रति समझ क्सित हो, देश वांचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन सम्विदान हमारी सर्चे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 बर्स में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जन उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी उत्सव बनाने बढ़ता है और इसे देश के कौने कौने में सम्विधान के भावना को सम्विधान के पीसे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का प्याश है आदनिय सभाबते जी देश की जनता ने हमें तीसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर जिक्सिद भारत आत्म निर्भर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प को सित्धी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये आदेनिया सभापते जी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो मौर है ही लेकिन ये चुना भविश्य के संकल्पों के लिए भी देश की जन्ता ने हमें चुना क्योंकि देश की जन्ता का एक मत्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सपनों को संकल्पों को सित्धा करने के लिए हमें आउसर दिया कि आदेने सभावति देश धनियनहाती जानता है कि देश ने पिछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थ वबस्ता को कि दस नंबर से पांच नंबर पर पहुंचाने में सभावता प्राइब और जैसे जैसे नंबर निकर्था की सिद्धी के दर पहुंचता है एक की तरफ पहुंचता है तो चुनौतियां भी बढ़ती है और कोरोना के तक्रीन कालखन के बावजुद संगर्ष की वैश्विक परिश्यों के बावजुद के बावजुद के बावजुद में हम अमारे देश की अर्थ वबस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पांच नंबर पर पहुंचाने में जगा इस बार देश की जनता ने हमें पांच नंबर से तीन नंबर की एकनोमी पर पहुंचाने के लिए जना देश दिया है और मुझे पक्का विषवास है कि देश की जनता ने हमें जो जना देश दिया है भारत की अर्थ वबस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुँचा के रहे हैं मैं जानता हूँ अधरने सवापती जी यहाँ कुछ ऐसे विद्वान है जो यह मानते है कि इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने आप तीसरे नंबर पर पहुंचने वाली है यह तो अपने आप हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनोंने आटो पाइलोट मोर्ट पर सरकार चलाने का या तो रिमोट पाइलोट पर सरकार चलाने का उनको आदी है इसलिए वो कुछ करना धरने में विस्वाब नहीं करते हैं, वो कुछ करने धरने में विस्वाब नहीं करते हैं, वो इंतजार करना जानते हैं, लेकिन हम परिश्रम में कोई कमी नहीं रखते हैं, आने वाले वर्षों में, पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है, उसको गती भी बढ़ाएंगे, उसका विस्तान भी बढ़ाएंगे, और गहराई भी होगी, उंचाई भी होगी, और हम इस संकल्प को पुरा करें, आदर्निय सभापती जी, चुनाओ के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था, कि जो दस साल हमने काम किया है, हमारे जो सपने और संकल्प है, उसके हिसाब से तो ये एक्वेटाइजर है, में कोर्थ तो अभी शुरू होगा, आदर्निय सभापती जी, आने वाले पांच साल, मूल सुविधाओं के सैचुरेशन के, और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवश्चताएं होती है, एक गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए, जिन व्यवस्ताओं के, जिन सुविधाओं के, जिस प्रकार के गवर्णन्स की आवश्चताएं होती है, हम इन मुलगुत्स विधाओं के, सैचुरेशन का यूग के रुप में उसको परिवर्टिक करना चाहाँ देए, आधनिया सभाफती जी, आने वाले पांच बर्ष, करीबों के खिलाफ, निरनायत, लड़ाई के हैं, आने वाले पांच बर्ष, गरीबी के खिलाफ, गरीबों की लड़ाई, और मैं मांगता हूँ, गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए, एक सामर्थ के साथ खड़ा हो जाता है, गरीबों की गरीबी के खिलाफ के लड़ाई, सभलता को प्राप्त करती हैं, और इसलिए, आने वाले पांच साथ, गरीबी के खिलाफ लड़ाई के, निरनायक वर्षा है, और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीज़ई होकर के रहेगा, ये पिछले गर्षान के अनुभव के आधार पर, मैं बहुत इस बात से कह सकता हूँ, आधने सभापती की, जब देश, दुनिया की तीसरी बड़ी एकॉनोमी बनेगा, तो इसका उलाव, इसका प्रभाव, जीवन के हर शेत्र पर पढ़ने वाला है, विकास के विस्तार के अनेक आउसर उपलब्द होने वाले हैं, और इसलिए, जब हम, दुनिया की तीसरी नंबर की एकॉनोमी बनेगे, तब भारत के हर्सकर पर शकारत्मक प्रभाव तो होगा, लेकिन वैश्विक परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव पैदा होने वाला, आदेनिया सभापती जी, हम आने वाले कालखन में नए स्टार्ट अप्स का, नई कंप्रियों का वैश्विक उभार देख रहे हैं, और मैं देख रहा हूं कि आने वाले कालखन में हमारे टीर टू, टीर टीर थी सिटीज भी, ग्रोथ एंजीन की भूमिका में देश्विक पर बहुत बदाख रहे हैं, आदेनी प्रभावती जी, ये सपाप दी, टेक्नॉलोजी डिवन सताव हैं, और इसलिए हम कई नए सक्टर सुमें, नए फुट्प्रिंट्स भी अवश्चे उसे देखें गी, आदेनी सभापती जी, आने वाले पांग साल में, पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में, बहुत तेजी से बड़लाव आने वाला हैं, और इसका लाव, भारत के कोटी-कोटी जनों को जन्द से जन्द मिले, उस दिशा में, हम गंभीता से आगे बढ़ना चाहते हैं, आदेनी समापती जीए, भारत की हिकास यात्रा में, हमारे छोटे शहर, जाए खेल जगब हो, जाए शिच्छा जगब हो, जाए इनोवेशन हो, जाए पेटन की रेजिस्ट्री हो, मैं साथ दे जहाँ हो, कि हमारे छोटे छोटे शहर, हजारों की ताजार में से शहर, भारत में एक विकास का नया इत्याद गणने बादे हैं। मैंने पहले भी कहा है, कि भारत के विकास यात्रा में, जारब प्रमुकिस्ताम है, इसका सशक्तिकरण, अनको आउसर एस बहुत बड़ी कांपत देने वाने हैं। आजनिय सभापती जी, हमारे देश के किसान, हमारे देश के गरी, हमारे देश के मुआउग, अधर हमारे देश की नारीशक्ति, आदनीय सभापती जी, हमने हमारे वितार से आत्रा है, हमारा जो खुस्तस है, उसको हमने रेखांकित किया है। किसानी को लेकर के हरे वितार से अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते सकारत में रुप से भी रखी है। किसानी को लाबकारी हो। अनेक हो जरा हुशा है। इसको हमने टाकर देने का प्रयास किया है। चाहे खसल के लिए रण हो। अन्दाशा नए गी पिसानों को उखलब दहो। आज की कीमत उचीत हो। और खसल भीमा का अलाग। पहले की सारी मुसिबते भूड करते हैं। पिसानों को सवका जित्तव दोए से ख़भू है। चाहे M.S.P. पर खरीक की कांप हो। हमने पुराने सारे रकोर्ड कोड़ करके पिसानों को जाफ़ करके। एक पतार से धी जिसे बाजार तक हमने किसानों के लिए हर गवस्ता को बहुत माइक्रो प्लानिंग के साथ मजबूती देने का भरपूर बर्सक प्रयास किया है। और जबस्ता को हमने चाफ चौबंद किया है। हाद रिडिये सभापती जी सारे रहले हमारे देश में छोटे किसानों को किसान क्रेडिक कार्ड लोन पाना की करीड करीड लोके बलाना की कहात मुष्टि सब्सक्राइग भी लोपी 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 Egyptians मोड़ना की करीड कार्ड लो अधर ये सभावत हैं, हमने एक किसानिर को एक व्यापक स्वरुट पे देखा हैं और व्यापक स्वरुट में हमने एक किसान त्रेडिड कार्ड मशूप बाना को और मच्वारों को किसान क्रेडिक कार्ड का हमने लाख मुहेड तबया है हमाने किसानों का हेटी के काम दे है असके किसान को भी मजबुती दे है किसाने के हमने काम दे है किसानों किसानों के कर्ड माभी की बहुत दोल पिते गए किसानों को गुम्रा कर रहे था किसानों को गुम्रा कर रहे था और एक अनुमान था उसके लाभा थी शरीर देश के तीन करोड किसान थे सामाने गरी छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था जिसको सबसे जरुवत थी इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पहुंच भी नहीं पाया था लेकिन आदर्ण ये सभापती जी जब किसान कल्यां हमारी सरकार के रदय में केंडर में हो तो नीटिया कैसी बनती है कल्यार कैसे होता है लाभ कैसे पहुंचता है उसका मैं इस सदन को उदहार देना चाहता हूँ आदर्ण ये सभापती जी हमने प्रदान मंत्री किसान संबान योजना चलाई और प्रियेम किसान संबान योजना का लाभ दस क्रोड किसानों को हुआ है किसानों को देख चुके हैं अधनियत सभापती जी अधनियत सभापती जी देख रहा है चूट खालाने वालों की सत्य सुनने की ताकद भी नहीं होती जिनका सत्य से मुकामला करना इस ते लिए जिनके होसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्होंने उठाए हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं इस अपर हाउस की महान परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आदर्यत सभापती जी देश की जंता ने हर प्रकार जोंको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में चीखने के सिवाए कुछ बचा नहीं है कि मारे भाजी ओहला और मादान छोड़के भाग जाना यहीं उनके नसीप में लिखा हुआ मानिय सदेश्णगन अत्यंत दर्दनाक पीड़ा दाएक ऐ मर्या दित आचरन से देखकर महूं साशन तीसरे निरंतर लगातार का आलमी है चैदर्शक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि पर्तिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुफ़सर दिया आज वो सदन छोड़कर नहीं गए हैं मर्यादा छोड़कर गए हैं आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है भारत के सुविधान को पीट दिखाई हैं आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर नहीं किया है उस सफ़त का अनादर किया है जो सुविधान के तैथली है बारत के सुविधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता हैं ऐसा कैसे हो सकता है हाउस ऑफ एल्डर्स दी अपर हाउस हमें देश का मार दुर्शन करना है मैं उनके आच्रन की बर्षना करता हूं देश के एक चोचालिस क्रोड लोग इसे हाथ होंगे सदन का मत्रव है सद्धापक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मान ये सदशेगन आप सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशेगों मोका दिया गया इतना बड़ा मजाख भारत का सुधान हाथ है आप में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूं कि वो आप चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करतर भी पर आएंगे मानने प्रधान मंत्री जी आदेनिया सभापती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूं एक सो चालीस करोर देश वाचियों ने जो निन्ने दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे हैं और कल उनकी सारी हरकत है फेल हो गई तो आज उनका वो लड़ाई लड़ने का भी होसला नहीं था और इसलिए उम्मेदान छोड़कर के भाग दे हैं अधनिय सभापती जी मैं तो कर्तव्य से बंदा हुआ हूं और नहीं मैं यहां कोई डिबेट में स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूं देश वाचियों को तरह हिसाब देश की जनता को मेरे पल पल का हिसाब देना मैं उसे अपना कर्तव्य मानता अधनिय सभापती जी वैस्वीक परिसीतियां ऐसी पैदा हुई कि फर्टिलाइजर के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पोई नहीं आ रहे दिया और हमने करीब करीब बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाइजर में सबसीड़ी दी है और जो भारत के आजादी के इत्यास में सर्वातिक है और उसी का प्रणाव है कि हमारे किसान को फर्टिलाइजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने नहीं दिया सरकार ने अपने कंदे पर उसको उठा लिया है आदेने सभापती जी हमने में MSP में भी रिकार्ड बढ़ोतरी की है इतना ही नहीं खरीद के भी द्रे रिकार्ड बनाए पहले MSP की गोशना होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बातें बताई जाती थी पहले की तुलना में अनेक गुना ज्यादा खरीदी करकर के हमने किसानों को स्थावर्थवान बनाने का प्यास आदरे सभापती जी दस वर्सों में हमने कॉंगरे सरकार की तुलना में धान और गेहूं किसानों तक ध्राई गुना अधिक पैसा पहुचाया और हम आने वाले पांच साल सिर्फ इसी का इंक्रिमेंटल बृद्दी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नहीं ने खेत्रों को उन कठिनायों का ध्धन करके उसकी मुक्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आध्रणी जमापती जी अन्न भंदारन का विश्व का सबसे बड़ा भियान उने हाथ लिया है और लाखों की ताइदार में विकेंद्रित ववस्ता के तहट अन्न भंदारनों की रचना करने की दिशा में काम चल पड़ा है फॉल और सब्जी एक ऐसा शेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरफ मुड़े और उसके बंदारन के लिए भी एक व्यापक इंफ्रास्रक्र की दिशा में हम काम कर रहे हैं आधरिये सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा के हमारी यात्रा को निरंतर विस्थार देने का प्यास किया है देश वाज्यों को गरिमा पुन जीवन देना यह हमारी प्रात्पिक ता रही है आज़ादी के बाद अनेक दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो हैं उनको पूजती भी है हमारे दिव्यांग भाई भेनों के साथ हमने मिशन बोड में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रोण लेवल पर उसको अड्रेस करने का प्रयास किया है और व्यवस्तां विक्सित किरने के प्रयास किया है ताकि वे गरिमापूर्ण जीवन जी सकेँं और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सभापती की हमारे समाज में किसी ने किसी कारण बस एक उपेख्षित वर्ग याने एक प्रकार चे समाज में बार-बार हरदूत होने वाला वर्ग वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने ट्रांसजेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पसीम की दुनिया के लोगे सुनते हैं तो उनको भी गर्व होता जब भारत इतना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बड़े गर्वी की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्षधरा में लाने का प्रयास शुक्त प्या है आपने देखा होगा पद्मा एवार्ड में भी ट्रांसजेंडर को अवसर देने में हमारी सरकार आ गया है हमारे गुमंत जनजातिय समुदाय है हमारे गुमंत साथी हमारे बंजारा परिवार उनके लिए एक अलग कल्यान बौर्ड बनाया है ताकि उनकी आवश्रक्ताओं को हम एड्रेस कर सकें और उनको भी एक स्थाही सुरक्षीत और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उ उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आदर ये सभापती जी हम एक शब्द लगातार सुनते आए हैं पीवीटी जी पीवीटी जी पीवीटी जी हमारे जनजातिय समुद में यह सबसे पीशे रहा हुआ है और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्यों ने उनको नीकर से द देखा है हमने एक विशेश विवस्ता की है और पी-एम जन्मन योजनाव के अतहरत चोपीस हजार करोड यह समुदा बिखरा हुआ है चोटी संग्या में बोट की उनकी ताकत नहीं है और यहां देश की परंपर ऐसी जिसकी बोट की ताकत है उसी की चिंता करना लेकिन समा की है क्टों के हम वर्ट की राजनी की करतों है हम ढक्राजी सभापतिजी है हमारे देश में पारमति परिवारिक कोश अचैनल्य भारत की विकास यातRA का और विवस्ता का एक अंग रहा है जो हमारा विश्वकर्मा समू है जिनके पास परंपरागत से हुनर है और जो समाज की आवश्रक्ताओं को पूरी करना है लेकिन उनकों कभी एड्रेस ने किये गया है हमने करीब करीब 13,000 करोड रुपे की होजना से विश्वकर्मा समूदाय को आधूरिक्ता की तरफ ले जा गया था लेकिन मेरे रेहडी पट्री वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखने की हिम्मत नहीं होती थी हालत थी पहली बार देश मैं पी-म स्वनीदी योजना के तहर रेहडी पट्री वालों की चिंदा की गई है और आज वो ब्याज के कुचक्र से भार आकर के अपन इसनांधारी से जो रेहडी पट्री वालों को बैंकों से लोन मिले हैं तो लगातार बैंक वाले भी खुश हैं लेने वाले भी खुश हैं और जो कल फुट-पात पर रेहडी बैठता था आज एक छोटी दुकान दिशा में बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है जो पह अप्धासिवो मैला हो उन्होंने हमारा भारी समर्थन किया है आदेने सभावती जी हम विमेंग लेड़ डेवलप्मेंट की बात करते हैं दुनिया के प्रगतिशिल देशों के लिए भी विमेंट डेवलप्मेंट तो बहुत स्वाभावी स्विकार करते हैं लेकिन विमेंट डेवलप्मेंट की बात करते हैं तो उनके भी उत्साह में थोड़ी कमी नजर आती ऐसे समय भारत ने नारा नहीं निश्टा के साथ विमे लेट डेवलप्मेंट की और कदम बढ़ाएं और महिला ससक्विकर्ण का लाब आज दिख रहा है हरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास यात्रा में वो कॉंट्यूबूट कर रहा है मैं आधनिये सांसत सुधामूर्ती जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उन्ह और ने चर्चा में महलाओं के आरोग्य के विशेपर बल दिया था और उसका महत्में क्या है उसकी आवश्यक्ता क्या है उसका बड़े विस्तार थे उन्होंने कहा था और आप उन्हाने बात यह भी बड़ी इमोशनल बताई थी कि मा अगर चली गई तो उसका कोई बीमेन हेल्थ, सेनिटेशन, वैलनेस पर हमने दस वर्सों में एक प्राइरिटी सेक्टर के लिए आपके काम किया है, आधरनी सभापती जी, टॉयलेट हो, सेनिटरी पैड्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेग्नेंसिंग के दौरान वैक्सिनेशन की व्यवस्ता हो, और इसका फाइदा, हमारे देश की माताओं बहनों को मिला है, आधरनी सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ, महिलाए आत्म निर्भर बने, उस दिशा में भी हम लगातार काम कर रहे हैं, बीदे वर्षव में हमने जो चार करोड घर बनाए हैं, उस में से जाधा तर घर हमने महिलाओं के नाम पर लगाता, बैंकों में खाते खुलने से, मुद्रा और सुकन्या, सम्रुद्धी जैसी योजना से, आर्थिक फैसलोब हैं, महिलाओं की भूमी का भी बड़ी हैं, भागीदारी भी बड़ी हैं, और एक प्रकार से, वो परिवार में भी अब निरने प्रक्रिया का हिस्सा बढ़ने लगी हैं, आदेने सभावति की, विमेन सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स, उससे जुड़ी दस करोड बहने, उनका आत्मवास्वास तो बढ़ाई बढ़ा है, उनकी आई भी बढ़ी हैं, अभी तक, एक करोड बहने, जो इस सेल्फ हेल्फ ग्रूप में काम करती हैं, छोटा-छोटा गाउं में कारोबार करती हैं, मिल करके करती हैं, किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती हैं, आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूं, उन्हीं में से एक करोड बहने लखपती दीदी और हम आने वाले समय में, ये आखणा तीन करोड बहनों को लखपती दीदा, जबानाने की दिशा में बढ़ा रहे हैं, आदेने सभावती जी, सरकार का प्रयास है, कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें, को अगवाई करें, उद्धिशा में हम प्रयास कर रहे हैं, नई टेक्नलोजी आती है, लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत बहुत आखिर में आती है, हमारी कोशिश है कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगे, और वे इसको बढ़ाएं, और इसी के तहट, आपने हमें पाइलट बना दिया है, और पुरा गाम हमें पाइलट दीदी के नाम से जानने लगाएं, और इस करीमा पुर्ण बात, उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है, एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन जाता है, आदर्निय, सभापती जी, देश का दुर्भाग्य है, कैसे सम्वेदन सिल मामलों में भी, राजनीती जब होती है, तब तेश माचियों को और विशेश कर महलाओं को, अकल पर पीड़ा होती है, ये जो महलाओं के साथ होते हैं अत्याचार में, बिपश्णा जो सिलेक्टिव रविया है, ये सिलेक्टिव रविया, बहुती चिंता जनत है, आदर्निय, सभापती जी, मैं आपके माधम से देश को बताना चाहता हूँ, मैं किसी राजिय के खिलाप नहीं बोल रहा हूँ, नहीं मैं को राजनीतिक स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ समय पहले मैंने, बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मीडिया पे विडियो देखा, एक महिला को महां सरे आम सड़क पर पीटा जाए, वो बहन चीख रही है, लेकि महां खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है, वीडियो बनाने में लगे हुए है, और जो कटना संदेश खली में हुई, जिसके तस्वीर है रॉंग्टे खड़े करने वाली है, लेकिन बड़े बड़े दिग्ज मैं सुन रहा हुए कल से, इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है, इस से बड़ा सर्बिंदगी का दुखत चित्र क्या हो सकता है, और जो अपने आप को बहुत बड़े प्रगति सिल नारी नेता मानते हैं, वो भी मुँपे ताले लगा करके बैठ गे हैं, क्योंकि समन्द उनके राजनीतिक जीवन से जूड़े किसी दल से हैं या उस राज्य से हैं, और इसलिए आप महिलाओं पर हो रही पीड़ा को चुप-चाप हो जाएं। अज़नियत सभापती जी, राजनीति इतनी सिलेक्टिव हो, और जहां उनकी राजनीति को अनुकुल नहीं होता है, तो इनको साप सूंग जाता है, ये बहुत चिंता का विशह है। अज़नियत सभापती जी, भारत की जनता ने तीसरी बहार, पूनर बहुमत की स्थीर सरकार चुनकर, देश में तो स्थीरता और निरंतरता को तो आदेश दिया ही है। लेकिन इस चुनाओं के नतीजों ने विश्व को आस्वस्त किया है अदर ये सभापती जी, और इस नतीजों के कारण, भारत विश्व भर के निवशों के लिए, एक बहुत बड़ा आकरशन का केंदर बन करके उबर रहा है। इप्स और बड़्स का समय पुरा हो चुका है, और भारत में विदेश का निवेश, भारत के नवजवानों के लिए रोजगार के नए आवसाल ही क्याता है। भारत के युवाओं की टैलेंट को विश्व के मंच पर ले जाने का एक आवसाल बन जाता है। अज़र्या सर्हापतेजी, अज़र्या सर्हापतेजी एक है। अज़र्या सर्हापतेजी एक मंच पर ले लेए बन जाता है। may be dispensed with to conclude the discussion. Do I have the leave of the house to dispense with the lunch hour today? Honorable Prime Minister, आपने मुझे भी एक मुखा दिया है, जो मेरे से पहले एक चेर्मन को ही मिला है. To listen to the Prime Minister in his third term, replying to the President's advice. और आप से इंस्परेशन लेकर आप देखिये तेबल के उपर, हमने पुर्शू का वंदेश्ट लेकर आप देखिये तेबल के उपर, हमने पुर्शू का वंदेश्ट लेकर जाएं।